कि यह जो विडियो बनाय जा रहा है वो कुछ घास को आंसर करने के लिए बनाय जा रहा है जैसे कि आप जानते हो कोविड के वज़े से एक्जाक्ली अब यह बहुत बड़ा टेंचन हो जुका है कि अगर जिन लोगों को सीए फाउंडेशन का अटेम्ट देना है उनके लिए बैचेस कम होगी क्योंकि कुछ लोगों का अटेंट जो है वो है में में कुछ लोगों का अटेंट है वो है नोयमबर में तो चाहे वो में 21 हो चाहे नोयमबर 21 हो उनको अगर सीए फाउंडेशन का एक्जामिशन देना है तो खास ऐसे लोगों के लिए है वी आ स्टार्टि जो face to face भी होगी, जो live streaming mode में भी चलेगे, it will be starting from 22nd of February, जी हाँ, जिन लोग का attempt में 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 भी है, यानि कि होँए पुरी chance लग रहा है, इस बार की attempt में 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 तो नहीं होगा, वो में के end में हो सकता है, या फिर जून में हो सकता है, जी हाँ, जिस तरह से attempt हमारे इसके पहले के हुए है, उन बातों को मदर नजर लगते हूं, मुझे पूरी संभावना लगती है कि attempt जो है, इस बार जून में होगी, बर whatever, में में होते हैं या जून में होते हैं, और जो अगला attempt जो जिनका November है, ऐसे सारे लोग के लिए खास हमने जो बैज बनाई है, वो इट स्टार्टिंग फॉन्टी सेकंड और फेबरॉरी, जिन में आपको लगता है कि आपको face-to-face पढ़ना है, आप पूना में आ सकते हैं, जहांपे हम आपके लिए free accommodation के भी सोविदाय देने, जहांपे हम आपके रहने का पूरा इंतिजाम करेंगे, वो भी अच्छी जगापे, और with all the safety measures, जहांपे आपको रहने की बहुत अच्छी सोविदाय पराप्त होगी, और आपको पूने में उन सारे faculty से face-to-face पढ़ने का मौका मिलेगा, जिले लोगों आज तक आपने सिफ यूटूब पे देखा, अगर आपको लगता है वो सब चीज़े मुम्कीर नहीं है, आपको अपने घर से ही देखना है, तो there's one more option, जहांपे आप इन सारी चीज़ों को live streaming mode पर भी देख सकते हैं, हाना कि ये बात भी मुझे कहना ज़रूरी है, कि अगर जो लोग live streaming भी नहीं करना चाते हैं, जो face to face भी नहीं पढ़ना चाते हैं, there are two more options, जिसमें हम लोग paint drive, google drive को भी option देते हैं, और OTT mode, यानि कि ये सारे lectures आप mobile application पे हो, या फिर laptop पे हो, जैसा आपका मन करता है, जिस भी format में आप देखना चाते हो, इस सारे lectures आप देख सकते हो, सबसे बड़ी बात है कि सारे lectures के जो video quality है, जो video content है, जो notes के content है, it will remain same, सिर्व आपको अपना convenience देखना है, कि आपको कैसे आच्छा लगता है, अगर आप कहेंगे, इस दर pen drive, google drive लेना है, या ODD लेना है, तो क्या वो अभी भी उपलब्द होंगे, जी हाँ, वो अभी भी आज के इस गड़ी पर भी, स्वपनिलपर्टी.com पर उपलब्द होंगे, दोस्तों, आपके लिए बहुत अच्छी एक बात है कि, अगर आपका exam mission 12th का जो है, अगर वो में में है, या एप्रिल में है, तो आप यह कहेंगे कि, आपकी जो badge, जो 22nd, 5th से चालो हो रही है, तो फिर उसके बीच में हमारे कुछ lectures मिस हो जाएंगे, तो आपको अब उसका भी टेंचन नहीं है, क्योंकि आपको ऐसे समय पे, हम बैक अप लेक्चर भी प्रवाइड करेंगे, तो इन केस, यू आर फेसिंग इस प्रॉब्लम की, हमारे 12th की examination badge के बीच मेंगे, तो हमारा क्या होगा, तो अगें, यू दोंट आपको वरी अप लेक्चर भी आपको मिलेंगे, बैक अप लेक्चर तो विच यू रिगवर दोस लेक्चर विच विच यू आपके लिए प्रॉब्लम नहीं है, तो आप सभी को, मैं कह देना चाहता हूँ, अगर आप सच में, इस अटेम में पढ़ना चाहते हैं, में में पढ़ना चाहते हैं, या नोवेंबर में पढ़ना चाहते हैं, तो आपके लिए बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी है, वेर यू कन स्टड़ी, फेस तो फेस अस वेला लाइफ स्ट्रॉमिंग मोड, और मुझे एक बात कहना, यहां पर यह भी मैं जरूरी समझता हूँ, कि अगर आपको ऐसा लग रहा है, कि अब मेरे एक्जामनिशन में में है, तो में अटेक्ट आपके लिए है, और आपकी जो ट्वर्ट की एक्जामनिशन है, वो भी बीच में आ रहे हैं, तो मेरा यह मानना है, कि मेरा एडवाइज है, कि अटेम्ट देने में क्या लॉस है हमारा, मैं जानता हूँ कि अगर आपके ट्वर्ट की एक्जामनिशन भी है, और फाउंडेशन एक्जामनिशन भी बिल्कुल करीब करीब आती है, तो इसमें बिल्कुल भी हमारा लॉस नहीं है, हम तो ट्राय तो करी सकते हैं, और अगर हमारा अच्छे से प्लान करते हैं, अगर माननीशा अभी जन्वरी चल रहा है, तो फेब्रोरी है, मार्च है, अप्रिल है, अगर हम लोग ढंक से प्लान करते हैं, तो हम लोग बेशक दोनों भी एक्जामनिशन को अच्छे से क्लियर कर सकते हैं, और अगर माननीशा आपको डर है कि मैं कई फेल ना हो जाओ, तो फेल होने, कोई लॉस नहीं, आपको तो नॉवेंबर अटेंप तो वैसे भी मिलने ही वाला है, so you don't have to worry about this कि आपको पास होंगे या फेल होंगे, कम से कम आपको इतना पॉजिटिव रहना है कि इस बाहने से आपकी CA Foundation की बहुत ज़दा पढ़ाई हो जादी है, बहुत अच्छा होगा अगर आप पास हो जाएगे, क्या बुरा होगा, आपके साथ में कुछ बुदा होना नहीं है, क्योंकि आपका कम से कम उस बहाने से एक बार दो बार पढ़ाई अच्छे से तो हो जाएगी, और जैसे कि आप जानते हैं, तो हम अगर अगर एक्जामनिशन इस बार जूर में होती है, तो हम मैक्सिमुम पोर्शन जो है, फेस टू फेस और लाईश्रमे में खतन कर लेंगे, अगर हमें लगता है कि पुरा पोर्शन खतन नहीं हो पाएगा, तो हम आपको सारे के लेक्छर्टस जितने कावर जो होगे- वो हम आपको OTT फॉर्म में दे देंगे, ताकि आपके पूरी तरह से इस सारे के सारे लेक्छर्टस जो है, एक्जामनिشन के पहले कावर हो जाए, तो इन सारी बातों को cover करना मुझे बहुत सुरूरी था अगर आपको इंट्रस्ट है आपको लगता है कि आपको इस batch को बिलकुल करना है आपको पूरा में आके पढ़ना है या लाइस्टिम में जैसे भी आपको पढ़ना है या जिन्होंने CA Foundation का ओर्री एक्जानिशन दिया है या फिर मान दिजिए जो अब यह तक कितने confident feel नहीं करते हैं यह batch उनके लिए भी बहुत important साबित हो जकते हैं तो इस सारी बाते मुझे आपके doubt sales को clear करने के लिए बताना जरूरी थे हैं Thank you so much for watching this video guys, take care, bye-bye